इतिहास की दिल्चस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें लिव हिस्ट्री इंडिया बहुत सारी अन्य खूबियों की साथ भारत रहस्यों के मामले में भी दुनिया में सबसे आगे हैं हमारे देश में बहुत सी ऐसी वस्तुएं हैं जो आज भी गुमनाम है भारत की राजधानी दिल्ली में इतिहास का एक अध्भुत नमूना देखने को मिलता है दिल्ली के महरोली में स्थित कुतुब मिनार कॉम्पलेक्स के निकट ही है ये विशाल लोह स्तम लगभग 1600 साल पुराना ये स्तम आज भी अपनी उच्च तक्नीक की वज़े से दुनिया के कई विज्ञानिकों को चुनौती दे रहा है इस पर संस्कृत में कुछ लिखा हुआ है जो चौथी शताबदी की है ये लोहे की लाज चौथी शताबदी यानि गुप्त राजवन्ष के काल की है इस पर खुदे अभिलेख में राजा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का उलेख है जिन में राजा चंद्रगुप्त दुतिय की वीर्ता और यश का गुंगान है इस लोह स्थम्भ का निर्मान राजा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य दुतिय ने शक और कुशान जैसे विदेशी स्तामराज्य को भारत से बाहर खदेडने के बात करवाया था इस महान विजय की स्मृति के तौर पर ही चंदरगुप्त ने इस तंभ को बनवाया था इसी वज़े से इसे विजय संभ के नाम से भी जाना जाता है लगभग 98% शुद्ध लोहे से बने इस तंभ को देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसे बनाने वाले धातु के कुशल कारिगर रहे होंगे लेकिन लोहे से बने इस तंभ की प्रस्थिधी की वज़ा कुछ और ही है इस लोह संभ की खासियत ये है चाहे कोई भी मौसम हो सर्दी, गर्मी या बारिश हर मौसम में ये खुले आसमान के नीचे ही खड़ा रहता है लेकिन कभी इसमें जंग नहीं लगता है दिल्ली के लोह संभ में आखिर जंग क्यों नहीं लगता? लोहे का बना ये संभ 60 मीटर उचा है और इसका वजन 6000 किलो से भी अधिक है इसका एक मीटर हिस्सा जमीन के नीचे है, खंबे के निचले हिस्से का व्यास 17 इंच और शीर्ष पर इसका व्यास 12 इंच है इसका कारण जानने के लिए IIT कानपूर के प्रोफेसर ने 1998 में एक प्रयोग किया था प्रोफेसर डॉक्टर बाला सुब्रमन्यम ने इस नंब के लोहे के मटीरियल की चांच की इस जांच से पता चला है कि इस नंब के लिए जो मटीरियल तयार किया गया था उसमें कच्चे लोहे के साथ फॉस्फोरस मिलाया गया था जिसे जंग लगने की कती हजारों गुना धीमी हो गई आश्चर्य की बात ये है कि हमारे पूरवजों को इस जंग रोधी गुण के बारे में केसे पता चला जबकि फॉस्फोरस के जंगरोधी गुणों का पता आधुनिक काल में चला है दुनिया भर में माना जाता है कि फॉस्फोरस की खोच 1679 में हैंबर के व्यापारी हेनिंग ब्राणने की थी इससे पता चलता है कि पुरातन काल में भी धातु विज्ञान के बारे में उच्च कोटी का ज्यान था ये विशाल स्थम दिली के इतिहास का अभिन अंग है संपूर्ण विश्व से लोग इतिहास के इस करिश्मे को देखने आते हैं ये शो कर दो पता है